दोस्तों ये एक HP की डंकी पम की मोटर है हमने इसे रिवाइंडिंग किया है 21 नमबर सिल्वर वायर से हमने टन दिये है 90-90 दो क्वाइल का चार सेट रणिंग के हैं और स्टार्टिंग में सिंगल क्वाइल डाला गया है तेस नमबर अलमुनियम वायर से 75 टन इसकी वाइंड दोस्तों ये मोटर अभी खाली में चल रही है एंपेर 1.6 है इसे हमने 240 वॉल्ड के हिसाब से वाइंड गया है इस वक्त वॉल्टिज जो है वह हमारे पास तक्रीबान 230 आ रहे है और जाहतर यहां पे जो वॉल्टिज है 240 रहता है इस हिसाब से हमने इसे वाइंड किया है क इसके MPR थोड़े कम रहे हैं अगर हम इसे 220 वोल्ड के हिसाब से वाइन करना चाहेंगे तो उस वक्त इसमें हम ट्रंड देंगे 90 और 80